हेलो गाइस, आज हम cople of cuckoos के एपिसोड 30 को एक्सप्लेन करने वाले हैं। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था Nagi hiro को लेकर भाग गया था और फिर हमें उनकी एक फ्लैशबैक स्टोरी दिखाई गई थी। अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक है, जाकर देख लेना। अब स्टोरी प्रेजेंट में आती है जहां Nagi hiro को लेकर भाग गया था और वो बस स्टैंड पे बैठा होता है और बस लेट होती है और hiro कहती है अब हमें क्या करना चाहिए। Nagi कहता है मुझे लगता है हम जितना दूर जा सकते हैं उतना अच्छा होगा। hiro कहती है ठीक है। और फिर थोड़ी देर बाद hiro कहती है मुझे विश्वास नहीं हो रहा तुम बस हजार येन लाए हो। Nagi कहता है सॉरी, पर मुझे नहीं लगा था कि कुछ ऐसा होने वाला है। और वो सोचता है मैंने क्या सोचकर hiro का हाथ पकड़ लिया और उसे लेकर भाग आया, पर मुझे इसका कोई पछतावा नहीं है। और hiro कहती है Nagi मुझे भूख लगी है। और अगले सीन में हम देखते हैं hiro हैमबर्गर खा रही होती है और कोल्ड ड्रिंक पी रही होती है और हमारा Nagi बेचारा बस फ्रेंच फ्राइज को ठूस रहा होता है। hiro मजे से खाती हुई कहती है हमें अपना पेट फुल रखना चाहिए। और Nagi सोचता है मुझे डाउट है कि अब हम दोनों बस की टिकट भी नहीं ले पाएंगे। और वो सोचता है हैमबर्गर सच में बहुत एक्सपेंसिव थे, मैंने कभी खाए नहीं तो मुझे पता नहीं था। और फिर hiro आधा बर्गर खा के Nagi को देती है। Nagi कहता है नहीं तुम खाओ, मैं फ्राइज खाकर ही ठीक हूँ। फिर hiro कहती है ये अच्छी बात नहीं है, तुम्हें ये खा लेना चाहिए क्योंकि हमें नहीं पता हम अगली बार कब खाएंगे। ये hiro इसलिए कह रही थी क्योंकि उनके पास पैसे नहीं थे। और फिर Nagi बर्गर और कोल्ड ड्रिंक को हाथ में लेकर खाने लगता है और फिर सोचता है ये तो इनडायरेक्ट किस हुई ना। और फिर वो बर्गर खा लेता है और कोल्ड ड्रिंक पी लेता है। और hiro उसे खाता हुआ देख के हंसती हुई कहती है तुम बहुत एंथुजियास्टिक हो, मुझे इस पल को याद रखना होगा। फिर Nagi सोचता है पर अब हम करें क्या, हमारे पास तो यहाँ से जाने के लिए भी पैसे नहीं है। और फिर वो अपना फ़ोन चेक करता है, उसे erika का मैसेज आया हुआ था कि Nagi तुम कहाँ हो। और मैसेज देखकर Nagi को erika की बात याद आती है जब erika ने उससे पूछा था क्या अब हम hiro से कभी नहीं मिल पाएंगे, मैं ऐसा नहीं चाहती। और फिर Nagi सोचता है मुझे erika पे ही निर्भर होना पड़ेगा। और फिर hiro कहती है मैं सोच रही हूँ कि क्या तुम मुझे फिर से बचाने आओगे। और Nagi कहता है क्या तुम्हें याद है दो साल पहले क्या हुआ था। hiro कहती है हाँ मुझे याद है। और उसके माइंड में वही यादें आती है जब उसने Nagi से कहा था कि मुझसे कभी बात मत करना। और फिर Nagi कहता है क्या उस टाइम तुम्हारे चेंज होने का रीजन मैं था। hiro वहां से उठ जाती है और कहती है क्या तुम ये जानना नहीं चाहते कि मैं हमेशा फर्स्ट क्यों आना चाहती थी। Nagi पूछता है क्यों। hiro कहती है क्योंकि मैं अपने मंगेतर से छुटकारा पाना चाहती थी। मैं हमारे फैमिली श्राइन से प्यार करती हूँ, लेकिन तेरह सौ साल पुराने श्राइन की विरासत पाना कोई आसान बात नहीं है। और मैंने जब से इसके बारे में सुना है, जब से मैं अपने फियांसे के बारे में सुन रही हूँ। Nagi कहता है मैं समझ सकता हूँ। और hiro कहती है मैं अपनी फैमिली को ये दिखाना चाहती थी कि मैं अपने फियांसे की हेल्प के बिना भी श्राइन को संभाल सकती हूँ।
और मुझे लगा था कि मैं फर्स्ट आकर उन्हें ये विश्वास दिला दूंगी, पर फिर तुम मेरी लाइफ में आए और मुझे एक और रीजन मिल गया फर्स्ट आते रहने का, क्योंकि मैं पहले से ही इंगेज थी और इसीलिए मैं चाहती थी कि कोई मेरे पास ना आए। पास ना आए से मतलब है वही कि फ्रेंडशिप और फिर एक दूसरे की आदत लगना। और वो कहती है आखिर में क्योंकि हमें अलग ही होना पड़ता और वो बहुत पेनफुल होता। और Nagi कहता है hiro तुम बहुत सेंटिमेंटल हो, है ना? hiro शक्ल बनाते हुए कहती है मुझे ऐसा नहीं लगता। Nagi कहता है ये कितनी क्यूट है। और आगे वो कहता है तो तुम्हारे चेंज होने का रीजन। और hiro बीच में ही कहती है हाँ मैं इसीलिए चेंज हुई थी ताकि तुम्हारे जैसे लोग मेरे क्लोज ना हो जाएं। अगर लोग उस टाइम मेरे क्लोज आते जब मैं सिर्फ एक चीज में ही फर्स्ट थी तो मैं स्टाइल, एथलेटिक्स और फ्रेंडशिप में फर्स्ट होती और इतनी ऊंचाई पे होती कि कोई मुझ तक नहीं पहुंच पाता। Nagi सोचता है अच्छा तो ये बात थी, ये सब कुछ इसने मुझसे दूर रहने के लिए किया था। और hiro कहती है पर आखिर में लोग मेरे क्लोज आते गए और मुझे ये अच्छा भी लगा और फिर स्कूल में मजा आने लगा और साथ ही तुम भी मेरे पीछे आते रहे और मुझे लगता है शायद मेरी किस्मत उसी दिन बदल गई थी। इस सीन में hiro उस दिन की बात कर रही थी जब Nagi ने उससे कहा था कि मैं तुम्हें हराऊंगा। hiro आगे भी कुछ बोलना चाहती थी पर फिर वहाँ erika आ जाती है और इस बार वो एक पुलिस होने का ड्रामा करती है। hiro कहती है तुम यहाँ कैसे? और Nagi कहता है क्या इसे मेरे मैसेज से पता चला? और erika कहती है बहुत हुआ। और वो दोनों को hiro के श्राइन लेकर जाती है जहाँ से दोनों भागे थे। और अब तीनों hiro की मॉम के साथ एक ही रूम में होते हैं और erika अपने आप को इंट्रोड्यूस करती है कि मैं Nagi की फियांसे हूँ और Nagi ने जो भी किया था erika उन सभी चीजों के लिए hiro की मॉम से माफी मांगती है। और अगले सीन में हम देखते हैं कि hiro की मॉम दोनों के लिए खाने को लाती है और हमें पता चलता है कि erika Nagi कैसा ब्रदर है उसके कुछ किस्से hiro की मदर के साथ शेयर करती है और erika के वर्ड्स होते हैं तो देखा आपने कभी-कभी Nagi कैसा भाई बन जाता है। और फिर erika उन राइस केक को खाती है और कहती है इनका टेस्ट तो बहुत अच्छा है। hiro की मदर कहती है you have a good taste, ये यहाँ की स्पेशल है। और hiro कहती है Nagi तो श्रिंक होता जा रहा है। अब गाइस आपको पता ही है जब भी कोई शर्मिंदा होता है तो उसको एनीमे में ऐसा ही दिखाया जाता है कि वो छोटा होता जा रहा है। और Nagi कहता है ये सब क्या चल रहा है, मेरी फियांसे और वो लड़की की मदर जिसे मैं पसंद करता हूँ दोनों को मेरे बारे में बुरा बोलना पसंद है और वो लड़की जिसे मैं पसंद करता हूँ वो ये सब सुन रही है। और erika की सारी बातें सुनने के बाद hiro की मॉम कहती है एक की गलती दूसरे को भी अफेक्ट करती है। और hiro साइड से कहती है अब Nagi चूहे जितना हो गया है। और फिर erika मॉम से कहती है आपसे बातें करने के बाद मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और फिर hiro की मॉम कहती है मुझे अभी भी विश्वास नहीं हो रहा कि तुम दोनों इंगेज हो। और आगे वो कहती है जब तुम लास्ट टाइम hiro के साथ यहाँ आए थे तब तो तुम ऐसे एक्ट नहीं कर रही थी कि तुम इंगेज हो। hiro कहती है पर उस टाइम मुझे भी इनकी रिलेशनशिप के बारे में नहीं पता था। erika कहती है ये सच कह रही है, हमने ये बात सबसे छुपा रखी थी और इस बात के लिए मैं अपने पेरेंट्स के खिलाफ थी क्योंकि उन्होंने ये मैरिज खुद की मर्जी से तय करी थी। मॉम कहती है अच्छा ऐसा है क्या? आगे erika कहती है, पहले तो मेरा Nagi की बातें सुनने का भी कोई इरादा नहीं था, तो मेरे फादर की बात तो दूर है, पर Nagi के साथ एक साथ टाइम बिताने के बाद मुझे एहसास हुआ कि जो मैं कर रही थी वो सही नहीं था और अब मैं इस मैरिज के खिलाफ नहीं हूँ, बस मैं इससे भाग रही हूँ। और आगे वो बताती है कि वो अपनी एंगेजमेंट की बात करने के लिए खुद को तैयार नहीं कर सकी और वो कहती है पर मुझे उम्मीद है आप दोनों इस बारे में बात कर सकते हैं। hiro की मॉम कहती है तुम्हें पता है erika, hiro मेरी इकलौती बेटी है और वो श्राइन की हेरिटेज भी है। गाइस हेरिटेज का मतलब होता है कि उनकी फैमिली जिस चीज़ को बरसों से संभाल के रख रही है उसकी जिम्मेदारी अब अगली पीढ़ी पे है। और आगे hiro की मॉम कहती है इसीलिए मैं स्ट्रिक्ट हूँ जिससे मैं इसे इस बात का एहसास दिला सकूँ और मैं ये सब इसकी खुशी के लिए ही तो कर रही हूँ। और फिर वो hiro को देखती हुई कहती है कि तुम दोनों को एक दूसरे से बात करने की जरूरत है। और अगले सीन में हम तीनों को घर के बाहर देखते हैं और hiro erika को thank you बोलती है और कहती है मुझे लगा था मैं अपनी किस्मत से लड़ रही हूँ पर मैं उससे भाग रही थी और मैं ये सिर्फ तुम्हारी वजह से समझ पाई। erika कहती है मुझे खुशी हुई कि मैं तुम्हारी हेल्प कर पाई। और फिर hiro erika को गले से लगा लेती है और कहती है मैं खुश हूँ कि तुम यहाँ आई, thanks, हम दोबारा कभी शॉपिंग पे चलेंगे। erika कहती है ठीक है। Nagi सोचता है कितना ऑकवर्ड है। और फिर hiro Nagi को आंख मारते हुए कहती है तुम भी चलोगे Nagi? और फिर erika और Nagi वहां से चले जाते हैं। रास्ते में Nagi कहता है मैंने सब बिगाड़ दिया, मैं जिस लड़की को पसंद करता हूँ मैंने उसके साथ भागने की कोशिश करी सिर्फ इसलिए कि मेरी फियांसे मुझे बचाए। erika कहती है क्या तुम चुप होगे, तुम स्ट्रांग हो, अगर मैं तुम्हारी जगह होती तो मैं शर्म के मारे मर गई होती। और फिर वो ज्ञान की बातें पेलती है कि लोगों को इस टाइम खुद को डिफेंड करने की जरूरत है। और फिर वो Nagi को वेंडिंग मशीन से एक ड्रिंक कैन देती है और कहती है क्या तुम्हें पता है Nagi, तुम अपने फोन का यूज करके वेंडिंग मशीन से सामान खरीद सकते हो, मेरे फोन से ये नहीं होता। और उस कैन में हॉट कॉर्न सूप था। Nagi उसे पीता है और कहता है ये इतना भी बुरा नहीं है। और erika कहती है इस दुनिया में कोल्ड कोला जैसा कुछ नहीं। और फिर Nagi कहता है आज मुझे रियलाइज हुआ कि मैं सच में पावरलेस हूँ, जब मैं मुसीबत में था तो मुझे तुम पे निर्भर होना पड़ा, मुझे यकीन नहीं था कि मैं खुद इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेता। erika उसे आंख मारते हुए कहती है सही कहा, तुम मेरे बिना कुछ नहीं हो। Nagi कहता है तुम्हें ऐसा कहने की जरूरत नहीं है। और erika कहती है तो अब घर चलें। और फिर erika के घर का सीन आता है जहां erika के फादर जो कि Nagi के रियल फादर हैं वो आते हैं और वो पिक्चर बोर्ड पे लगी पिक्चर देखते हुए कहते हैं ये लड़की कौन है। यहाँ वो hiro की बात कर रहे थे। sachi उन्हें बताती है वो यहाँ रह रही थी पर अब वो घर जा चुकी है। डैड कहते हैं मुझे नहीं पता था Nagi किसी को लाइक करता है। और sachi कहती है मैं सोच रही हूँ कि Nagi किसके पीछे जाएगा, ऑब्वियसली वो erika और hiro दो ऑप्शंस की यहाँ पे बात कर रही है। और आगे वो कहती है मुझे बिलीव नहीं हो रहा Nagi अभी तक आया नहीं है। और डैड कहते हैं इस फोटो से मुझे बहुत कुछ सोचने को मिल रहा है। और इसी के साथ ये एपिसोड होता है एंड। पर अगर आप कहीं जा रहे हो तो पहले ये सुन लेना कि नेक्स्ट एपिसोड में एआई की मुलाकात Nagi से होने वाली है और वो Nagi के प्रपोजल का आंसर देने वाली है। तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। कल मिलेंगे आपसे एक और न्यू एपिसोड के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।